नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ गजाला प्रवे बिहार बोर्ड ने कक्षा बार्मी का रिजल्ट जारी कर दिया है इस परिक्षा में कुल 80.15 प्रतिशत छात्र पास हुए है कक्षा बार्मी की परिक्षा में कौम मर्स से अंकित कुमार गुपता आठ से संगम राज, साइन्स से सौरब कुमार ने टॉप किया है वहीं आठ से दूसरे स्थान पर कटिहार की श्रिया और तीसरे स्थान पर मधेपुरा की रितिका रही है अब भी हार बोड के टॉपपर्स को सरकार की और से इंटर के तीनों स्ट्रीम के छात्रों को एक एक लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा इसी के साथ एक लेपटॉप और किंडल बुक रिडर भी दिया जाएगा दूसरा स्थान हासिल करने वाले परिक्षार्थी को 75,000 रुपए एक लेपटॉप और एक किंडल इबुक रिडर पुरुसकार के रूप में दिया जाएगा जबकि तीसरे स्थान हासिल करने वाले चात्र को 50,000 रुपए एक लेपटॉप और एक किंडल इबुक रिडर पुरुसकार के रूप में दी जाएगी इसके अलावा तीसरे इस्थान हासिल करने वाले परिक्षार्थियों को 50,000 रुपए के अलावा एक लेप्टॉप और किंडर e-book रीडर दिया जाएगा तीनों स्ट्रिम में चौथा और पांचुआ इस्थान हासिल करने वाले परिक्षारती को 15,000 रुपए और एक एक लेप्टॉप दिया जाएगा जबकि इंटर्मीडियेट में चौथा और पांच्वां स्थान हासिल करने वाले परिक्षार्थी को 15,000 रुपए और एक लेप्टॉप दिया जाएगा बतादे की हर साल मेधा सूची में शामिल छात्रों को इनाम दिया जाता है इसके अलावा अन्या प्रोटसाहन राशी के रूप में लड़कियों को बिहार सरकार 25,000 रुपए देगी आपको बतादे बीते कुछ सालों से बिहार बोर्ट के टॉपर पर विवाद होने के बाद चयन प्रक्रिया में कई बदलाव कर दिये गए हैं इसके तहत छात्रों को लिखित परिक्षा के बाद इंटर्व्यू की कठीन प्रक्रिया के दौर से भी गुजरना होता है इसके तहत अधिक्तम अंक पाने वाले सौब परिक्षार्थियों को अलग से इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाता है उनकी कौपी भी दोबारा से चेक की जाती है और उनकी हैंड राइटिंग का भी मिलान किया जाता है इन प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद टौपर का चयन किया जाता है फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ